दोस्तों, अगर आप बालों के टूटने और झड़ने से परेशान हैं बहुत ज़्यादा तो एक बार इस रेमेडी को ट्राई करके आप ज़रूर देख लेना। आपको इससे हंड्रेड परसेंट बेनिफिट मिलने वाला है। आपके टूटते झड़ते हुए बाल रुक जाएँगे। इसके अलावा इस रेमेडी के इस्तेमाल से बालों की ग्रोथ तेज़ हो जाती है, बाल सिल्की और shiny बनते हैं और बाल मजबूत हो जाते हैं और हेल्दी रहते हैं। नमस्ते एवरीवन, आपका एक बार फिर से welcome है pink she पर। तो दोस्तों आइए देख लेते हैं इस रेमेडी को कैसे बना के तैयार करना है। तो सबसे पहले जो चीज़ हमको चाहिए होगी वो है एलोवेरा लीफ। मैं यहाँ पे फ्रेश एलोवेरा का इस्तेमाल करूँगी। अगर आपके पास में फ्रेश एलोवेरा नहीं है तो आप इसकी जगह मार्केट वाला एलोवेरा जेल ले सकते हैं, लेकिन आपको लगभग तीन से चार चम्मच तो एलोवेरा जेल लेना ही पड़ेगा। अगर आप फ्रेश एलोवेरा जेल का इस्तेमाल कर रहे हैं तो लगभग आधा कटोरी एलोवेरा जेल ले लीजिए। तो मैंने यहाँ पे एक बड़ी लीफ ली है एलोवेरा की और इसका सारा जेल मैं निकाल लूँगी। अगर आपको एलोवेरा जेल निकालने में परेशानी होती है, एलोवेरा जेल निकालने के लिए स्पून की मदद से पहले छोटे-छोटे पीसेस में जेल को निकालो, फिर उसके बाद में उसको ब्लेंड करो। अगर आपको ये सब करने में परेशानी होती है तो आप इसकी जगह एक कॉम ले सकते हैं, एक कंघा ले सकते हैं साफ, और उसकी मदद से इस जेल को बहुत ही आसानी से निकाला जा सकता है। और फिर आपको ब्लेंड करने की भी ज़रूरत भी नहीं पड़ती है, ये पूरी तरह से लिक्विड फॉर्म में निकल आता है। तो आप कोई भी मेथड का यूज कर सकते हैं एलोवेरा जेल निकालने के लिए। तो मैंने यहाँ पे छोटे-छोटे से इसको पीसेस में निकाल लिया है स्पून की मदद से। इसके बाद में मैं इसको मिक्सर में कुछ देर के लिए चला लूँगी, जिससे कि इसके जो पीस हैं वो एकदम से लिक्विड फॉर्म में आ जाएंगे। मैंने इस एलोवेरा को अच्छे से ब्लेंड कर लिया है और इस तरह से ये हमारा लिक्विड एलोवेरा जेल बनके तैयार हो चुका है। अब हमको इसके अंदर कुछ चीज़ों को ऐड करना होगा। तो सबसे पहले हम इसके अंदर ऐड करेंगे कोकोनट ऑयल को। कोकोनट ऑयल की मसाज हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहती है। ये बालों को टूटने झड़ने से रोकती है, साथ ही साथ बालों की ग्रोथ को भी तेज़ कर देता है। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ दो चम्मच कोकोनट ऑयल और इसको एलोवेरा जेल के अंदर डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद में जो अगली चीज़ हम इसके अंदर ऐड करेंगे वो है कैस्टर ऑयल, यानी कि अरंडी का तेल। अरंडी का तेल हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। जी हाँ, ये हमारे बालों की लंबाई को बढ़ाने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। इस ऑयल को लगाने से बालों की लंबाई तेज़ी से बढ़ने लगती है। इसके साथ साथ अगर आपको हेयर फॉल हो रहा हो तो कैस्टर ऑयल का इस्तेमाल ज़रूर करें और इसको डायरेक्ट अपने बालों में अप्लाई ना करें, किसी ऑयल के साथ ही मिक्स करके इसको लगाया जाता है। तो दो चम्मच मैं यहाँ पे ले रही हूँ कैस्टर ऑयल और फिर इसकी अच्छे से मिक्सिंग कर लीजिए। इसके बाद में जो अगली चीज़ मैं इसके अंदर ऐड करने वाली हूँ वो है हनी, यानी कि शहद। यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक चम्मच शहद को। शहद हमारे बालों के लिए नेचुरल कंडीशनर का काम करता है। नेचुरली हमारे बालों को ये सिल्की shiny बनाता है।
इसलिए आप शहद का इस्तेमाल इसके अंदर ज़रूर करें। और फिर इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से ये जो हमारी रेमेडी है वो बन के तैयार हो चुकी है हमारे बालों में लगाने के लिए। अब जान लेते हैं कि इसको कब लगाना है। तो जब भी आपको अपने बालों को धुलना हो उससे एक घंटे पहले इसको अपने बालों में अच्छे से लगा के मसाज करें। पूरी बालों की लेंथ पे भी लगाएं और स्कैल्प पे भी लगाएं। अगर आप लगा सकते हो तो आप इसको एक रात पहले भी लगा सकते हैं और ऊपर से अपने बालों में कैप लगा लीजिए जिससे कि ये ऑयल इधर उधर ना लगे। और अगली सुबह अपने बालों को शैम्पू से धुल लीजिए। इस रेमेडी का आप हफ्ते में दो बार इस्तेमाल कर सकते हैं और इसको एक बार बनाने के बाद में एक हफ्ते तक आराम से इस्तेमाल किया जा सकता है। आई होप कि आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, शेयर कर देना और pink she channel को सब्सक्राइब जरूर करना।